जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज के क्लास में हम सीखेंगे कुछ इस तरह का कंडीशन लगाना। अगर कोई भी वर्ड हम यहाँ पे टाइप करेंगे, जैसे इंटर करेंगे तो वो कलरफुल हो जाएगा और कोई भी वर्ड को अगर हम डिलीट करेंगे तो वो विदाउट कलर हो जाएगा। तो दोस्तों आइए इस तरह का डिज़ाइन बनाना हम microsoft excel में सीखते हैं। सबसे पहले एरिया को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाएंगे। यहाँ से हम न्यू रूल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे format only cell that content पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे सेल वैल्यू में जाएंगे और यहाँ पे करेंगे ब्लैंक, कि अगर ब्लैंक रहे तो कैसा डिज़ाइन रहे और ब्लैंक नो ब्लैंक रहे, उसमें कुछ लिखा रहे तो कैसा डिज़ाइन रहे। तो हम पहले सेट करते हैं कि अगर ब्लैंक रहे तो उसका फॉर्मेट आ, कुछ कलरफुल इस तरह का हो जाए। थोड़ा देर वेट करेंगे। तो फॉर्मेट में हम सेट करते हैं कि उसका फॉर्मेट बॉर्डर हम चारों तरफ से बॉर्डर सेट कर लेते हैं कि बॉर्डर तो चारों तरफ से लग ही जाए और फिल कलर में कुछ इस तरह का फिलिंग कलर आ जाए और ओके कर देते हैं। फिर यहाँ से ओके कर देते हैं। तो जब तक हम इसमें कुछ नहीं लिखे रहेंगे तो ये इस कलर में शो करेगा। फिर से हम इसी एरिया को सेलेक्ट करेंगे, फिर वहीं जाएंगे कंडीशनल फॉर्मेटिंग में, न्यू रूल ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, format only that cell content पे क्लिक करेंगे और यहाँ से लेंगे नो ब्लैंक, कि अगर मेरा डाटा नो ब्लैंक रहे, उसमें कुछ भी लिखा हुआ हो, कुछ भी वर्ड हो, तो उसका फॉर्मेट कैसा रहे। तो बॉर्डर में जाएंगे, बॉर्डर तो चारों तरफ से लगा हुआ मिलेगा ही आपको। और यहाँ से फिल में जाएंगे तो फिल में हम फिल इफेक्ट में जाते हैं और यहाँ से हम कलर को चूज़ कर सकते हैं, जैसे दो कलर तीन कलर को मिक्स कर सकते हैं। तो हम यहाँ से कोई दो कलर ले लेते हैं इस तरह का और कलर को हम यहाँ से मिक्सअप कर सकते हैं कि कैसा आपको कलर में मिक्सिंग चाहिए। तो हम ये वाला कलर डिज़ाइन लेके ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद इस तरह के डिज़ाइन में वो शो करेगा। हम यहाँ से कर देते हैं ओके और यहाँ से फॉर्मेट पे कर देते हैं ओके। अब जैसे हम इसमें कुछ वर्ड लिखेंगे तो वो इसी कलर में आपको फिल आउट मिलेगा, जो कलर मैंने यहाँ पे दे रखा है। और जैसे ही कोई वर्ड को डिलीट करेंगे तो वो विदाउट कलर हो जाएगा, मतलब इस कलर में शो करेगा। तो दोस्तों इस तरह की कंडीशन बनाने के लिए हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग ऑप्शन का यूज़ करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं, घर बैठे कंप्यूटर सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।